तो आज हम शेयर कर रहे हैं एकदम नए नाश्ते की recipe जिसे हम ब्रेड और आलू से बनाएँगे। ये नाश्ता बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है और बहुत ही कम समय में बनके तैयार हो जाता है। तो नमस्ते दोस्तों, मेरा नाम है रेखा और आप सबका स्वागत है मेरे चैनल पर। तो चलिए ये ब्रेड की recipe बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हमने यहाँ पर तीन ब्रेड को इस तरह से तोड़ते हुए मिक्सी के जार में डाल दिया है। तो अब हम यहाँ पर आधा कप मोटा पोहा इसमें डालेंगे और इसे पीस लेंगे। तो यहाँ पर इसे पीसते वक्त हम पानी का बिल्कुल भी यूज़ नहीं करेंगे, एकदम इसे सूखा ही पीसना है। तो अब हम एक बर्तन ले लेंगे और सारे मिक्सर को इस बर्तन में डाल देंगे। तो अब हम इसमें दो चम्मच चावल का आटा डालेंगे, जिससे कि नाश्ता हमारा क्रिस्पी बनेगा। और आधा चम्मच इसमें हम मिर्ची पाउडर डालेंगे और आधा चम्मच ही इसमें हम ज़ीरा डाल देंगे और एक चौथाई छोटा चम्मच इसमें हम हल्दी पाउडर डालेंगे और दो चम्मच इसमें हम तिल डाल देंगे। आधा छोटा चम्मच काली मिर्ची का पाउडर डालेंगे और टेस्ट के अनुसार नमक डालेंगे और चुटकी भर इसमें हींग पाउडर डालेंगे और आधा चम्मच इसमें हम अमचूर पाउडर डाल देंगे और आधा चम्मच इसमें हम गरम मसाला डालेंगे। तो इन सबको हम पहले ऐसे ही अच्छे से मिक्स करेंगे जिससे कि मसाले इसमें अच्छे से मिक्स हो जाए। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर मसाले आप अपने अकॉर्डिंग कम ज़्यादा भी यूज़ कर सकते हैं। अगर आप तीखा पसंद करें तो ज़्यादा मिर्ची पाउडर का यूज़ कीजिएगा। तो अब हम इसमें दो बारीक कटी हुई हरी मिर्ची डालें, बच्चों के लिए बना रहे हैं तो इसे स्किप कर सकते हैं। बारीक कटे हुए हरे धनिए के पत्ते डाल देंगे। तो अब हम यहाँ पर एक उबला हुआ आलू डालेंगे। तो यहाँ पर मैंने बड़ी साइज़ का उबला हुआ आलू लिया है, जिसे ठंडा करके कद्दूकस कर लिया था। और आधा छोटा चम्मच से ही यहाँ पर हम कद्दूकस की हुई अदरक डाल देंगे और इन सबको हम अच्छे से पहले मिक्स करेंगे। तो देखिए आलू में कितना मॉइस्चर है, उस हिसाब से हमें पहले मिक्स करना है। पहले ही यहाँ पर पानी का यूज़ नहीं करना है, तो इसे हमें अच्छे से पहले मिक्स कर लेना है। तो यहाँ पर आप कोई भी वेजिटेबल यूज़ करना चाहते हैं तो वेजिटेबल भी यूज़ कर सकते हैं। तो ये देखिए इसे हमने अच्छे से पहले मिक्स कर लिया है। तो इसे मिक्स करने के बाद हम यहाँ पर दही डाल रहे हैं। इसे गूंथने के लिए आप यहाँ पर पानी का भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन दही डालने से इस नाश्ते का टेस्ट अलग आएगा और बहुत ही ज़्यादा नाश्ता टेस्टी बनेगा। तो दही थोड़ा-थोड़ा करके डालेंगे और एक अच्छा सा डो बना के तैयार करेंगे। जिस तरह से जो रोटी वगैरह बनाते हैं ना, उसका डो लगाते हैं, उसी तरह का हमें सॉफ्ट सा डो लगाना है। तो यहाँ पर हमें खट्टे दही का यूज़ नहीं करना है, एकदम फ्रेश दही का ही यूज़ करना है। तो यहाँ पर टोटल हमने चार से पाँच चम्मच दही यूज़ किया है इसे गूँथने के लिए। तो इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और अच्छे से इसे गूँथ लेंगे। तो ये लीजिए डो हमारा बनके तैयार है, एकदम सॉफ्ट डो बना के तैयार किया है। तो अब इस पर थोड़ा सा तेल लगाएंगे और इसे चिकना कर लेंगे और अच्छे से एक बार फिर से इसे मसल लेंगे।
और इस नाश्ते को बनाने के लिए इसे हमें रेस्ट पे रखने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, इसे तुरंत ही हम नाश्ता बनाएँगे। तो यहाँ पर हाथों को मैंने अच्छे से धो लिया है। तो अब हम थोड़ा सा डो ले लेंगे, मतलब एक नींबू के आकार का लेंगे और एक अच्छी सी टिक्की का शेप दे देंगे। तो ज़्यादा बड़ा नहीं बनाना है, बस नॉर्मल सी टिक्की होती है उसी शेप में इसे हम बनाएँगे। आप चाहे तो दूसरा शेप भी इसे दे सकते हैं। तो इस तरह से घोल घुमाते हुए हमने यहाँ पर इसे एक टिक्की का शेप दे दिया है। ये देखिए, बहुत ही आसानी से ये नाश्ता बन जाता है और इतनी मेहनत भी नहीं लगती है और बहुत ही कम सामान में बनके तैयार होता है। तो इसी तरह से हमने बाकी बचे हुए डो से भी सारी टिक्की बना के तैयार कर ली है। बहुत ही आसानी से बन भी जाती है। तो अब हम आगे की प्रोसेस में चलते हैं, इसे हम फ्राई कर लेंगे। तो इसे फ्राई करने के लिए गैस पर मैंने एक नॉनस्टिक तवा रख दिया है और इसमें हम दो से तीन चम्मच तेल डाल देंगे और इस तरह से फैला देंगे। और गैस की फ्लेम को हम इस टाइम मीडियम ही रखेंगे और जितनी टिक्की आए उतनी डाल दीजिए। तो यहाँ पर आप इसे डीप फ्राई करना चाहें तो डीप फ्राई भी कर सकते हैं। और इसे तवे पे डालते ही तुरंत मत पलटिएगा, एक से दो मिनट इसे अच्छे से पकने दीजिएगा, उसके बाद ही इसे पलटेंगे। और दूसरे साइड से भी इसे एक से दो मिनट इस तरह से पकाएँगे, फिर इसे पलटेंगे। और इसे तब तक पकाना है जब तक कि ये दोनों साइड से अच्छे से गोल्डन ब्राउन कलर न हो जाए। तो दोस्तों, बहुत ही आसान सी recipe है, इसे आप मॉर्निंग ब्रेकफास्ट में बना सकते हैं और बच्चों के टिफ़िन में भी डाल सकते हैं। बहुत ही मतलब कम समय में बनके तैयार हो जाती है। तो ये देखिए, एक साइड से बहुत ही अच्छे से पक चुके हैं और इसी तरह से हम दूसरे साइड से भी अच्छे से पका लेंगे। तो आपको अगर नाश्ते में कुछ हल्का फुल्का बनाना हो और ज़्यादा मेहनत भी नहीं करनी हो तो आप ब्रेड की ये वाली recipe ट्राई कर सकते हैं। तो ये लीजिए, इसे अच्छे से हमने फ्राई कर लिया है। तो इसे हम प्लेट में निकाल लेंगे और टिश्यू पेपर रख लेंगे, जिससे कि इसका जो ऑयल होगा एक्स्ट्रा वो सारा ये सोख लेगा। तो अब हम इसे सर्व कर लेंगे। तो इसे मैंने यहाँ पर टोमेटो केचप के साथ सर्व किया है। इसे आप बच्चों के टिफ़िन बॉक्स में या फिर चाय के साथ बना के खा सकते हैं। आपकी फैमिली को ये नाश्ता ज़रूर पसंद आएगा और आप इस टेस्टी और सिंपल सी recipe को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो आज की ये recipe अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ vedio को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और इसी तरह की टेस्टी नई नई recipe के लिए मिलते हैं नेक्स्ट vedio में नई recipe के साथ। धन्यवाद।